अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और बहुत खुश होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आपको सिखाऊंगी ये डोरी बनाना। ये जो loops के लिए डोरी बनती है वो किस तरह से बनाई जाती है और ट्रेंडी से डिज़ाइन बनाए जाते हैं ट्राउज़र के बॉटम्स में भी और शर्ट्स में भी। हम सबसे पहले कपड़ा लेंगे और इसको डायगोनल डायरेक्शन में इसको रेप कटिंग कर लेंगे। एक एक इंच की पट्टियाँ कट कर लेंगे हम। इस तरह से आपको जितनी रिक्वायर्ड हो आप एक एक इंच की पट्टियाँ काट लें और जो है जो भी आपके पास कपड़ा अवेलेबल हो हम इसको लंबा भी कर सकते हैं पट्टियों को आपस में जोड़ के, तो इसका कोई इश्यू नहीं है। जो भी आपके पास कपड़ा बच जाता हो उसमें से भी आप ये डोरियाँ बना सकते हैं। अब हम इसको इस तरह से सीधा कपड़ा है इसको हम इस तरह से फोल्ड करेंगे और मशीन के एक पैर जितने मार्जिन पे हम इसकी सिलाई लगा देंगे। इस तरह से हमने एक इंच चौड़ाई ली थी और इसको इस तरह से फोल्ड करके एक पैर के मार्जिन से सारी पट्टियों पे सिलाई लगा देंगे। और आप इन पट्टियों को आपस में जोड़ के लंबा भी कर सकते हैं, इस डोरी को लंबा भी बना सकते हैं। आ, मैं जो है वो अलग-अलग डोरियों, अलग-अलग पट्टियों को आ, सिलाई लगा रही हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर उरेब कपड़ा इसलिए डोरी में लिया जाता है आ, क्योंकि हम इस डोरियों के loops बनाएंगे या कोई भी अगर हम इसको फोल्डिंग के लिए डिज़ाइन बनाएं तो वो डोरी बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग से आ, शेप में आ जाएगी, उसमें लचक बन जाएगी। इस तरह से हमने सारी पट्टियों पे सिलाई लगा दी है। अब हमने क्या करना है कि एक इस तरह से ये जो सिलाई लग लग चुकी है उसके दूसरी साइड हम एक सुई लेंगे। मैं नॉर्मल सुई ले रही हूँ और बड़ी सुई अगर आपके पास है बड़ी नीडल तो वो बहुत उस आ, मतलब अच्छी रहती है, लेकिन इससे भी हम डोरी बना लेंगे। एक से दो टांके लगा के और इस तरह से जहाँ पे हमने डोरी की सिलाई लगाई है हम इस नीडल को, सुई को उल्टा करके और इस डोरी के अंदर से गुजार लेंगे और एक साइड से हम इसको गुजारेंगे, दूसरी साइड से इस सुई को निकालेंगे। सुई का उल्टा साइड हम अंदर की तरफ से क्रॉस करेंगे ताकि जो है कपड़े में फंसे ना सुई। और इस तरह से हम इसको खींच के बाहर ले आएंगे सुई को। और जहाँ से हमने सुई को अंदर किया था डोरी में, वहाँ से हम इसको कपड़े को थोड़ा सा उस सिलाई के अंदर दबाते हुए और धागे को खींचते जाएंगे बहुत ही एहतियात के साथ। इस तरह से थोड़ा सा पहले डोरी के अंदर कपड़े को क्रॉस करें और इस तरह से बहुत ही आराम से ये हम इसको सीधा कर सकते हैं। सुई के की मदद से Dori को हमने इस तरह से खींचते जाना है और एक बार ये थोड़ा सा कपड़ा अंदर हो, हो जाएगा, फिर बहुत ही आराम से और बहुत ही आसानी के साथ हम इसको Dori को सीधा कर लेंगे। हल्के हाथों से हम इसको खींचते जाएंगे ताकि हमारा धागा जो है वो टूटे ना, इसलिए हमने पहले दो से तीन टांके लगा के इसको पक्का कर लेना है। हम इसको पहले खींचते हुए बाहर ले आएंगे और फिर हम पूरी Dori को सीधा कर लेंगे। देखें आप, आ, ये देखें किस कितने आराम से ये उल, उलट हो रही है। इस तरह से हम इसको खींचते जाएंगे। फ्रेंड्स, कपड़ों पे बहुत ही स्टाइलिश से डिज़ाइंस आजकल फैशन में हैं जो कि इस Dori से बनाए जाते हैं। loops बना के इस तरह से ट्राउज़र्स में डिज़ाइन बनाए जाते हैं, शर्ट्स के नेकलाइन बहुत ही अच्छे से डिज़ाइंस इस Dori से बनाए जाते हैं। तो बहुत आसान है ये Dori बनाना और इस तरह से हम पूरी पट्टियों को सीधा करके डोरियाँ तैयार कर लेंगे और जो भी हमारी पसंद का डिज़ाइन होगा उस वो डिज़ाइन हम इजीली बना सकते हैं। फ्रेंड्स, I hope आज की वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर लीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपसे मिलती हूँ मैं बहुत जल्द एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दुआओं में मुझे याद रखिएगा, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।